Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और मेरे प्यारे बच्चों इसमें जानेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जीवन के परिचय के बारे में। जी हाँ, करीब जितने भी जीवन परिचय हैं आपको पूरा पूरा जीवन परिचय लिखा दिया जाएगा। आप बिल्कुल भी बेनिश्चिंत रहिएगा। कक्षा दसवीं का और बारहवीं का भी आपको कोर्स चल रहे हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल SKM study के द्वारा आप अपने एग्ज़ाम जो 2021 में कंडक्ट कराए जाएंगे उसकी आप अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। लगातार आपको वीडियोस प्रोवाइड की जा रही हैं हमारे थ्रू। आप अपने इस YouTube channel SKM study से ज़रूर जुड़े रहें और चैनल को subscribe कर लीजिएगा ताकि जितनी भी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रहे मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम जानेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जीवन के परिचय के बारे में कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन थे, इनका जन्म कब हुआ था, कहाँ पर हुआ था, पिता का नाम क्या था, कब इनको भारत रत्न बना था और कब ये हमारे राष्ट्रपति मिले बने थे और कब इनकी मृत्यु हुई थी और इनके क्या क्या रचनाएं हैं उनको भी हम लोग यहाँ पर जानेंगे। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का देखें तो देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म सन अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी में बिहार राज्य के जो बिहार राज्य है उसके छपरा जिले की जीरादेई नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम महादेव सहाय था और इनका परिवार गांव के ही संपन्न और प्रतिष्ठित कृषक परिवारों में से था। और इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से एमए और एल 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 बी की परीक्षा भी उत्तीर्ण किए थे और इन्होंने विदेश जाकर भारत के पक्ष को अनेक बार जेल की यातनाएं भी भोगी थी। और जानते हो जब ये हमारे राष्ट्रीय स्वतंत्रता सत्याग्रह चल रहा था तो उसमें इनको जेल भी जाना पड़े पड़ा था और इन्होंने विदेश जाकर भारत के पक्ष को विश्व के सम्मुख भी रखा था। फिर इनको राष्ट्रपति बनाया गया, फिर इनको भारत रत्न भी मिला था सन उन्नीस सौ बासठ में और फिर ये मृत्यु हो गई थी। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो लिखेंगे देश रत्न देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में ईस्वी में बिहार के बिहार के छपरा जिला जिला के जिला के जीरादेई नामक नामक ग्राम में हुआ था, ग्राम में हुआ था। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जी का जन्म कब हुआ था? सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बिहार राज्य के छपरा जिले के जीरादेई नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता इनके पिता का नाम महादेव सहाय था। इनके पिता का नाम पिता का नाम महादेव सहाय था। इनके पिता का नाम क्या था? महादेव सहाय था। और इनका परिवार इनका परिवार गांव के संपन्न संपन्न और प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित कृषक परिवार में से था। कृषक परिवार में से था, कृषक परिवार में से था, ठीक है ना। इन्होंने विदेश जाकर भारत के पक्ष में भारत को भारत को विश्व के सम्मुख रखा था। और क्या लिखे उन्होंने? और इन्होंने इन्होंने विदेश जाकर भारत के भारत के पक्ष को विश्व के विश्व के सामने रखा। किसके सामने रखा? विश्व के सामने रखा था, ठीक है ना। और वहीं पे देखें तो ये भारत के संविधान का निर्माण करने वाला सभापति के सभापति भी चुने गए थे, ठीक है ना। और साथ ही साथ ये हमेशा और हमेशा सदा जीवन उच्च विचार और इनके महत्वपूर्ण आदर्शी थे और इनका, इनकी प्रतिभा और हमारे कर्तव्य निष्ठा, ईमानदारी और निष्पक्षता से प्रभावित होकर इनको ही भारत गणराज्य का प्रथम राष्ट्रपति भी बनाया गया। इनकी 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 प्रतिभा, कर्तव्य निष्ठा, ईमानदारी ईमानदारी और निष्पक्षता और निष्पक्षता से प्रभावित होकर से प्रभावित होकर इनको भारत भारत गणराज्य का गणराज्य का प्रथम प्रथम राष्ट्रपति भी बनाया गया, प्रथम राष्ट्रपति भी बनाया गया था, ठीक है ना, याद रखना। और इनको ही सर्वोच्च उपाधि भारत रत्न से उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में अलंकृत किया, ठीक है ना। और और पॉइंट में लिखेंगे ना, इनको ही इनको ही सर्वोच्च उपाधि, ठीक है ना, यहाँ पे लिख सकते हैं भारत की सर्वोच्च उपाधि भारत रत्न से, भारत रत्न से सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में अलंकृत किया गया किया गया। ये भी आप नोट कर सकते हैं। अब इनकी आती है रचनाएं। इनकी कौन-कौन सी प्रमुख रचनाएं हैं, कभी कभी एग्जाम में आ जाती है। तो अगर इनकी रचनाओं पर फोकस डालें तो इनकी रचनाएं क्या-क्या थी लिख लीजिएगा। रचनाएं आप लोग लिख लिख लीजिएगा ना। पहला था इनकी जो रचना चंपारण में महात्मा गांधी, चंपारण में महात्मा गांधी पहली थी। दूसरी रचना क्या थी? दूसरी थी इनकी बापू के कदमों में, बापू के कदमों में। तीसरी क्या थी? मेरी आत्मकथा, मेरी आत्मकथा। और हमारी क्या थी? शिक्षा और संस्कृति, शिक्षा और संस्कृति। और क्या थी? भारतीय शिक्षा, भारतीय शिक्षा। और क्या थी इनकी? गांधी जी की देन, गांधी जी की देन। और इनकी कौन सी रचना थी? और इनकी रचना थी साहित्य, साहित्य नामक भी इनकी रचनाएं थी। और इनकी कौन सी रचना थी? वो रचना थी संस्कृत का अध्ययन, संस्कृत का अध्ययन भी इनकी ही रचना थी। और क्या थी? खादी का अर्थशास्त्र, ठीक है ना। और एक रचना थी इनकी, सॉरी ये सेवन हो गया, अब ये नाइन्थ हो जाएगा ना। क्या हो जाएगा? खादी का अर्थशास्त्र, खादी का अर्थशास्त्र। तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं थी, इसको याद कर लीजिएगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जीवन परिचय, जो कि आपके बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ये हमेशा आता है, गारंटी के साथ प्रश्न है। ओके, और ऐसी वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।